नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर khoj khabar कार्यक्रम। Rahul Gandhi की bharat jodo yatra जैसे जैसे कश्मीर के पास पहुंच रही है, जैसे जैसे लोगों का हुजूम बढ़ता जा रहा है, लोग उसमें जुड़ते जा रहे हैं, काफिला बढ़ रहा है, वैसे वैसे भाजपा, भाजपा के नेताओं, उनकी troll army को कपकपी छूटने लग गई है, है ना? शायद आपको भी ऐसा ही लग रहा होगा कि टी-शर्ट पहनकर Rahul Gandhi चल रहे हैं, कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi चल रहे हैं। तापमान दो, तीन, चार, पांच कितना भी डिग्री रख लीजिए, वो पता ही चल जाता है सबको। लेकिन भाजपा और भाजपा की troll army को मिर्ची लग रही है। मिर्ची कहिए या हड़बड़ाहट कहिए या कपकपी कहिए, यह सब इतनी जाहिर हो गई है कि मजा आने लग गया है इस पूरे खेल को देखने में। और शायद आप और हम दोनों ही जानते हैं कि इस तरह की कपकपी उन्हें ही लगनी थी, क्योंकि उन्होंने Rahul Gandhi की जो इमेज बना रखी है, जिस पर वो लंबे समय से 2014 के बाद से 2022-23 तक खेलते रहे हैं, वह इमेज टूटती नजर आ रही है। और देखिए जिस तरह से वे लगातार Rahul Gandhi को निशाना बनाए हुए हैं, निशाने पे लिए हुए हैं, उससे एक बात साफ है कि वे लाख कोशिश करके भी Rahul Gandhi या ये bharat jodo yatra जो कन्याकुमारी से शुरू हुई है, कश्मीर इस महीने के अंत तक पहुंचेगी, उसने जो मुद्दे उठाए हैं उन मुद्दों का जवाब देने या उन मुद्दों से इंगेज करने की स्थिति में नहीं है। और लिहाजा सारा का सारा मकसद, सारा का सारा यूं कहिए कि टोल किट, जो टूल किट है, उसका मकसद सिर्फ है भारत जोड़ो जिन मुद्दों को लेकर चल रही है वहां से डाइवर्ट करना, और शायद यही उनकी ड्यूटी का इस समय हिस्सा है। इसीलिए जैसे ही आप सोशल मीडिया पर जाते हैं आपको अलग ढंग की तस्वीर नजर आती है। भारतीय जनता पार्टी के नेता हों, troll army के नेता हों, भाजपा आईटी सेल के प्रमुख मालवीय जी हों, जी हाँ वही amit malviya जी जिनको हम आप जानते रहे हैं कि उनका जो एक्सपर्टाइज है, उनकी जो विशेषज्ञता है, उनकी विशेषज्ञता है कि इतना बड़ा वीडियो इतना छोटा करके कुछ पॉइंट्स आप तक पहुंचाते हैं। इसमें बहुत ही एक्सपर्ट हैं मालवीय जी और उनकी पूरी की पूरी जो फॉलोइंग है, जो लोग उनकी राह पे चल रहे हैं, वे सब। इसीलिए आप देखिए कि इस समय सारा फोकस इस पूरी की पूरी ब्रिगेड का Rahul Gandhi की टी-शर्ट पर है। उनका बस चले तो वह टी-शर्ट के अंदर ही घुस जाएँ और वहाँ से देखें जाकर कि तपस्या तपस्या कहने वाला यह नेता आखिर कैसे झेल रहा है इतनी ठंड को, क्योंकि यह उनकी समझ से परे है। और इसीलिए लगातार आपको दिखाई दे रहा है कि Rahul Gandhi की जो टी-शर्ट है ना, उसके जो बटन है उसी पर फोकस है, उसी को जूम करके दिखाया जा रहा है कि उन्होंने अंदर की बंडी कितनी गर्म वाली पहनी है और उससे कितनी गर्माहट उनको मिल रही है। सिर्फ यहीं तक उनका पेट भरा हो ऐसा भी नहीं, उनका जो इमेजिनेशन है ना, कल्पना शक्ति, वह वाकई बुलबुल पर सवारी करने वाली है। वह सिर्फ सावरकर को ही जेल से बुलबुल के पंखों पे उठा के नहीं ले जाते हैं, यहाँ पर इस बार वह घुस गए हैं Rahul Gandhi की पैंट की जेब में। जी हाँ, Rahul Gandhi की पैंट की जेब को भी वे टटोल रहे हैं, बिल्कुल नजर जेब कतरे वाली है। अब आप देखिए, यह जो ट्वीट है या इस तरह के अनगिनत ट्वीट आप तक पहुँच रहे होंगे, खबरें पहुँच रही होंगी कि वह अपनी पैंट की जेब में बार-बार हाथ क्यों डालते हैं। अब उन्हें पहले की वीडियो तो दिखाने नहीं है, इसलिए अभी के वीडियो दिखाकर, पहले वो बताते थे कि Rahul Gandhi नर्वस हो जाते हैं इसलिए बार-बार अपनी पैंट की जेब में हाथ डालते हैं। तब हमें लगता था कि उन्हें लग रहा है कि Rahul Gandhi उनकी पैंट की जेब में हाथ डाल रहे हैं, लेकिन नहीं, यहाँ तो उन्होंने जबरदस्त कल्पना की उड़ान की है। कई तीस मार खां तो चीन तक पहुँच गए हैं और उन्होंने बताया है कि दरअसल Rahul Gandhi अपनी पैंट की जेब में कोई चीनी बटन रखते हैं, कोई इंस्ट्रूमेंट है छोटा सा, उसका साइज भी बता रहे हैं बकायदा, और उससे गर्मी निकलती है। लिहाजा Rahul Gandhi इतनी हड्डी कपकपाने वाली ठंड को बहुत आराम से झेल जाते हैं। अब क्या ही कीजिए, इन बेचारों पर तरस ही आता है, क्योंकि इन्हें आदत ही इसी तरह की है, उनकी ट्रेनिंग ही यह है, सच को झूठ, झूठ को सच। मुझे तो आश्चर्य ये होता है कि अगर यह अपना निशाना पलट लें तो हमारे जो माननीय प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी हैं, जो निश्चित तौर पर हर इवेंट में अपनी ड्रेस बदलते हैं, लाखों की ड्रेस उनकी चर्चा में रहती है, देश हो या विदेश, कभी शॉल होती है, कभी चश्मा होता है, कभी घड़ी होती है, उनके भीतर अगर इनको जाँच करनी पड़े तब इनको कितनी कल्पना की उड़ान उड़नी पड़ेगी। लेकिन यहाँ पर मामला बहुत साफ है, क्योंकि Rahul Gandhi की टी-शर्ट एक निशाने पर है और अब इन्होंने पूरा का पूरा ताना बाना बुना है कि किस तरह से Rahul Gandhi ये सारा का सारा ठंड को झेलने का उपक्रम कर रहे हैं। और उसमें इनको मिर्ची और ज़्यादा तब लग जाती है जब आप देखिए इस तरह के जो साधु संन्यासी हैं, जो अभी तक भाजपा को लगता था सिर्फ उनकी मुट्ठी में हैं, वे भी खुलकर आते हैं और बोलते हैं कि ये लोग जिस तरह से Rahul Gandhi चल रहे हैं, जिस तरह से तपस्या वाली जो पूरी बातें कह रहे हैं, दरअसल ऐसा ही बाकी नेताओं को कहना चाहिए। अब शायद यहां पर कुछ बातें इस troll army या troll army के जो नेता हैं उनसे कहनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए कि जो मालवीय जी हैं, amit malviya जी, जिनके बारे में मैंने अभी आपको बताया, आप ये देखिए कि किस तरह से उन्होंने Rahul Gandhi की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक छोटा सा हिस्सा निकालकर ट्वीट किया और बताने की कोशिश की, पुराने फ्रेमवर्क में ले जाने की कोशिश की दर्शकों को कि Rahul Gandhi दरअसल कोट अनकोट पप्पू हैं। मुझे तो कई बार हैरानी होती है कि शायद amit malviya जी ने जो ये वीडियो कटिंग का डिप्लोमा, डिग्री, डॉक्टरेट जो भी हासिल की है, शायद ये उसी यूनिवर्सिटी से हासिल की होगी जहां से modi जी की प्रिय मंत्री स्मृति ईरानी ने डिग्री हासिल की है। इस पर निश्चित तौर पर खोजी पत्रकारों को लगना चाहिए कि मालवीय जी को ये जो कैंची चलाने की आदत हुई है वीडियोस पर और ख़ास तौर से Rahul Gandhi या कांग्रेसी नेताओं के वीडियोस पर, यह एक्सपर्टाइज उन्हें कहाँ आया है। चलिए यह मामला यहीं छोड़ते हैं, लेकिन एक सुझाव जरूर मैं देना चाहूंगी कि अगर इतनी परेशानी है इस तमाम troll army को, तमाम नेताओं को Rahul Gandhi के टी-शर्ट पहनने से, और उन्हें लगता है कि उन्हें तकनीक का पता लग गया है कि Rahul Gandhi किस तकनीक के तहत या किस फ्रॉड के तहत इतनी सर्दी को झेल रहे हैं, तो मुझे लगता है उन्हें ये तकनीक अपने प्रिय मंत्रियों संतरियों को तुरंत मुहैया करा देनी चाहिए और फिर कोशिश करनी चाहिए कि ये मंत्री और संतरी कश्मीर ही नहीं सियाचिन पहुंचे टी-शर्ट पहनकर, उसी तरह की बंडी पहनकर या उसी तरह के इंस्ट्रूमेंट लेकर, और फिर तपस्या और पूजा का अद्भुत मेल हो जाएगा, है ना। और बस आप कल्पना कीजिए कि अगर ऐसा होने लग जाए तो सुबह शाम आपको क्या दिखाई देगा अपने टीवी स्क्रीन पर, अपनी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज पे, अपने सोशल मीडिया पर। 24 घंटे इसका टेलीकास्ट होगा, क्योंकि हम सब जानते हैं कि हमारा प्रिय मीडिया जो कॉरपोरेट मीडिया है वह पूरी तरह से उन्हीं का तो है। वहीं से टूल किट आती है और सुबह से शाम तक एक ही ढंग का भजन, एक ही ढंग के ट्वीट, एक ही ढंग के वीडियोस चलते हैं। तो देर मत कीजिए मालवीय जी और आपकी ब्रिगेड तुरंत, अगर आप सुन रहे हो मेरे प्रोग्राम को तो इस पे अमल करना शुरू कर दीजिए। चलिए, यह तो हुई चर्चाएं टी-शर्ट। अब मुद्दों की बात करते हैं। Rahul Gandhi लगातार कन्याकुमारी से जब से उन्होंने यात्रा शुरू की है, कुछ मुद्दों को बिल्कुल फोकस करके बात कर रहे हैं और रिकॉर्ड तोड़ प्रेस कॉन्फ्रेंस, संवाददाता सम्मेलन भी कर रहे हैं। और शायद यहीं पर वो हर बार हमारे प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को चुनौती भी देते हैं। हर बार वे कहते हैं पत्रकारों से भी कि आप जो ये सवाल मुझसे पूछ रहे हैं, यही सवाल क्या आप पूछ पाएंगे माननीय मोदी जी से? जवाब सबको पता रहता है, हम सब ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस हो या इससे पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, सब में देखा है। और देखिए कि अब Rahul Gandhi के जो संवाददाता सम्मेलन होते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस होते हैं, इनसे किस तरह से बौखलाहट है। प्रेस कॉन्फ्रेंस तो मीडिया नहीं दिखाता, मीडिया का दिखाना बहुत मुश्किल है क्योंकि Rahul Gandhi सीधे सीधे चैलेंज करते हैं, लेकिन इनके एडिटेड वर्जन, उनके काट छाट करके तैयार किए गए वीडियो की धूम खूब रहती है।
और ये देश तपस्वियों का है, ये देश पुजारियों का नहीं है। रियलिटी इस देश की ये है। और बीजेपी कहती है, आरएसएस कहती है कि नहीं भैया, तपस्या की कोई रिस्पेक्ट नहीं होनी चाहिए, जो हमारी पूजा करेगा उसकी रिस्पेक्ट होगी। अब आप इस फ्रेमवर्क से नोटबंदी को देखिए, क्या नोटबंदी ने हिंदुस्तान के गरीब की तपस्या की रिस्पेक्ट की? वो तपस्या पर आक्रमण था, उसका मैसेज था किसान, किसान से, छोटे मजदूर से, छोटे व्यापारी से, भैया तू जितनी तपस्या करनी है तू कर ले, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, जला देंगे। और बीजेपी आरएसएस इस देश को फोर्स्ड पूजा की ओर ले जा रही है, धन का प्रयोग करके, इंस्टीट्यूशंस को कैप्चर करके, लोगों को डरा के, आप लोगों को डरा के। वो आपसे कह रहे हैं भैया तपस्या मत करो, आपसे कह रहे हैं आपकी जो तपस्या है, जो सच्चाई मतलब आपको अपने टेलीविजन स्क्रीन पे डालनी है, वो मत करो, मार देंगे, हमारी पूजा करो। इसीलिए प्रधानमंत्री जी आपके सामने नहीं आ सकते, क्योंकि उसमें आपकी तपस्या की झलक दिख, दिख जाएगी, कहीं ना कहीं से कोई सवाल पूछ जाएगा। तो ये लड़ाई है पूजा और तपस्या के बीच में। हमारा संगठन तपस्या का है।
अब जो मैं आपसे बात कर रही हूँ, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, जो पूरे के पूरे सोशल मीडिया पर, Twitter पर चल रहा है, इसे बहुत ध्यान से देखने की ज़रूरत है क्योंकि यहीं पर खेल छुपा है। वे किन मुद्दों को हमारे आपके ध्यान से हटाना चाहते हैं और कहां दिमाग डाइवर्ट करना चाहते हैं, जिसके बारे में Rahul Gandhi लगातार बोलते रहते हैं कि वे अपने मुद्दे से, bharat jodo yatra का जो मुद्दा है, देश को जोड़ने का मुद्दा है, नफरत के खिलाफ बोलने का जो मुद्दा है, खौफ के माहौल को खत्म करने का मुद्दा है, मजदूरों और किसानों के हक की बात करने का जो मुद्दा है, उनके अलावा किसी और मुद्दे पर कोई बात नहीं करेंगे।
Rahul Gandhi आपके दिमाग में है, मैंने मार दिया उसको, वो है ही नहीं, मेरे माइंड में है ही नहीं, गया वो।
यहां पर जो वीडियो चल रहा है, अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, इसमें कितने घिनौने ढंग से साजिश रची गई। इसमें Rahul Gandhi का माहौल उड़ाने के लिए बताया गया कि Rahul Gandhi खुद को ही मरा हुआ बता रहे हैं, जबकि हम सब ने देखा और नहीं देखा तो अब देखिए कि वह क्या बता रहे हैं कि जो तपस्या की बात कर रहे हैं उसमें किसान और मजदूर के जो हक हैं वह कहाँ हैं। आप Rahul Gandhi से सहमत हों, असहमत हों, यह सब हमारे ऊपर छूट है, हमारे ऊपर खुला हमारा विचार हो सकता है इस पर, लेकिन ये जो घिनौनी साजिश है इसका पर्दाफाश होना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ-साथ एक दूसरी अहम बात जो इस संवाददाता सम्मेलन में सामने आई, जो उन्होंने हरियाणा में एड्रेस की, इसमें एक पत्रकार ने पूछा, बहुत चुभता हुआ सवाल पूछा Rahul Gandhi से। उन्होंने छत्तीसगढ़ में जिस तरह से आदिवासियों पर दमन चल रहा है इसके बारे में पूछा और कहा कि आपकी सरकार वहां पर है राहुल जी, आप खौफ के माहौल को हटाने की बात करते हैं राहुल जी, लेकिन फिर वहां आदिवासी नेता सोनी सोरी के ऊपर हमला क्यों? आप देखिए, इसका जो जवाब Rahul Gandhi ने दिया वह बताता है कि एक मैच्योर पॉलिटिकल नेता, एक परिपक्व राजनीतिक नेता के तौर पर Rahul Gandhi इस bharat jodo yatra के दौरान हमारे सामने आते हैं।
नमस्कार सर। सर, मैं आपसे ये सवाल पूछना चाहता हूं कि आप लगातार कह रहे हैं कि डर का माहौल है, नफरत फैल रही है, डर का माहौल है। आपकी सरकार छत्तीसगढ़ में है, वहां पर सोनी सोरी जो कि इंटरनेशनल ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट, एक्टिविस्ट मानी जाती हैं, उनके घर की बिजली काट दी गई है, वो अंधेरे में रह रही हैं। अभी कुछ दिन पहले वहां पर एक 19 साल के आदिवासी लड़के का छत्तीसगढ़ पुलिस एनकाउंटर करती है, तो डर का माहौल भी आपको दिख रहा है। और क्योंकि इस यात्रा से आप कह रहे हैं कि सिविल सोसाइटी, पत्रकार, वकील, जो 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 भी सेक्शन डरा हुआ है उसके आप दिल की, उसकी मन की नफ, उसको डर को आप कम करना चाहते हैं। तो सोनी सोरी जो कि इंटरनेशनल एक्टिविस्ट हैं, वो डर में वहां अंधेरे में बैठी हुई हैं, तो वहां आपकी सरकार है। बाकी अगर आपकी सरकार सेंटर में आ गई तो फिर वही जो छत्तीसगढ़ में रहा क्या वही होगा?
नहीं, सबसे पहली बात यह है, अ, देखने की बात है कि ये जो आपने मेरे सामने सवाल रखा है, ये आप नरेंद्र modi जी के सामने रख सकते हैं क्या? सबसे पहली बात यह है, कहाँ रखे हैं आपने? नहीं, कवरेज कवरेज एक व्यक्ति के सामने सवाल रखना और कवरेज करना में बहुत फर्क होता है। प्रधानमंत्री जी ने ऐसे कितने प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं जहाँ पे जहाँ पे कोई भी पत्रकार उनसे ऐसा सवाल पूछे। सबसे पहली बात यह है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि मैं कह रहा हूँ कि देश की जनता को बांटकर उनमें नफरत फैलाई जा रही है। हिंदू मुस्लिम अलग अलग जात के लोगों को लड़ाया जा रहा है। क्या कांग्रेस पार्टी ये करती है? कांग्रेस पार्टी ने कभी कहा है कि एक जात के व्यक्ति को दूसरे जात के व्यक्ति की हत्या करनी चाहिए? कांग्रेस पार्टी ने कभी कहा है कि एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाया जाना चाहिए? कभी नहीं कहा है, हिस्ट्री में कभी नहीं कहा है। तो दूसरी बात यह है। तीसरी बात यह है कि जो वहाँ पे डर का माहौल है उसके बारे में आपने हमें बताया है, हम जाके उसको देखें।
वे साफ-साफ कहते हैं कि आपके मुद्दों को मैंने नोट किया है, मैं बात करूँगा और देखूँगा कि हमारी सरकारें अगर गलत कर रही हैं तो वे गलत ना करें। और शायद इसी तरह की राजनीति की आज जरूरत है। दोस्तों, अब बात Joshimath की। Uttarakhand का Joshimath हम सबको बता रहा है कि जो खौफनाक विकास चल रहा है, पर्यावरण के तमाम नियमों को धता बताते हुए, वह कितना जानलेवा हो सकता है, कितना खौफनाक हो सकता है। ये जो दरारें आपको दिखाई दे रही हैं, ये दरारें सिर्फ Joshimath के घर की नहीं हैं, यह हम सब के लोकतंत्र में दरारें पैदा हुई हैं। क्योंकि Joshimath आज जिस मुकाम पर है, जिस तरह से सड़कें धंस रही हैं, जिस तरह से घर दरारों से गिरफ्त में आए हुए हैं, वह सब बता रहा है कि ये जो विकास, विकास और विकास, जिसका शोर 2014 से इतना ज्यादा चारों तरफ मचा हुआ है, वह हमारे आपके पर्यावरण को, हमारे आपके जीवन को किस तरह से तहस-नहस करने पर उतारू है और कितना बेशर्म है। इसकी सबसे बेशर्म बानगी, सबसे बेशर्म उदाहरण एनटीपीसी का यह बयान दिखाता है। आज तमाम अखबारों में छपा है यह बयान। एनटीपीसी कहती है कि Joshimath का इतिहास रहा है दरारें। क्या मजेदार बात है ना। लोग मरने के कगार पर हैं, लोग अपने घरों को टूटते हुए देखने के लिए डर रहे हैं, लोग अपने जीवन का खतरा महसूस कर रहे हैं और एनटीपीसी पूरी बेशर्मी की चादर ओढ़े हुए सामने कहती है कि दरअसल यहाँ तो दरारें हमेशा से रही हैं। तो मैं एनटीपीसी के तमाम जिम्मेदार अधिकारियों से पूछना चाहती हूँ कि जनाब, अगर दरारों का इतिहास है यहाँ पर, तब आप क्यों गए थे यहाँ पर विकास की नैया को आगे बढ़ाने के लिए? तब क्यों गए थे अपने प्रोजेक्ट को यहाँ पर लेकर? क्या आपको तब पता नहीं था कि यहाँ इतिहास है दरारों का, इतिहास है जमीन के धंसने का, किस तरह से पहाड़ टूट के गिर रहा है, क्या किसी ने देखा नहीं था? लेकिन एनटीपीसी तो बहुत छोटी चीज है। यहाँ सवाल तो पूछा जाना चाहिए modi सरकार से, जिसने चार धाम यात्रा के लिए यह पूरी की पूरी जो सड़क बनाने की पेशकश की, जिसका विरोध हुआ, और फिर दूसरी जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट पर, माननीय सुप्रीम कोर्ट जिसने हरी झंडी दिखाई और कहा कि इसका निर्माण करो। लोग तो तब भी ये आशंका जता रहे थे कि जितने पैमाने पर जिस तरह से चौड़ी सड़कों के लिए ब्लास्ट हो रहे हैं, सड़कें बनाई जा रही हैं, पहाड़ काटे जा रहे हैं, यह सब तबाही लाएगा। पहाड़ तबाह हो रहे हैं। Joshimath सिर्फ इसका एक उदाहरण है, टिप ऑफ आइसबर्ग है। वरना जिस तरह से परियोजनाएं चल रही हैं, क्योंकि हमारे modi जी को चिंता पहाड़ की नहीं है, चिंता पर्यावरण की नहीं है, वह लगातार बोलते रहे हैं और उनकी सरकार इस पर अमल करती रही है कि जो पर्यावरण मूल्यांकन होता है वह विकास के लिए एक रोड़ा है। modi जी जागिए, देखिए Joshimath साफ बता रहा है कि आपका विकास कितना विनाशकारी है। दोस्तों, जो झूठ होता है उस झूठ को बचाने के लिए कितने बड़े पैमाने पर झूठ रचा जाता है। इस वीडियो को देखते हुए आपको हंसी जरूर आएगी। ये देखिए, यह मध्य प्रदेश के इंदौर से आया हुआ वीडियो है। मध्य प्रदेश में प्रवासी सम्मेलन होना है, जोर शोर से तैयारी चल रही है और यहाँ पर घास है नहीं और जमीन को घास के रंगों में रंगा जा रहा है। असल में विकास यही है। इसी तरह का विकास देश की राजधानी दिल्ली ने भी देखा। जी ट्वेंटी को लेकर एक बैठक होनी थी, पूसा में बैठक थी और पूरे इलाके में जो बस्ती थी उसे ढक दिया गया था क्योंकि वहां पर गरीब लोग दिखाई दे रहे थे। यह जो झूठा विकास है, ये जो रंगा हुआ विकास है, ये जो रंगा हुआ सीआर के रूप में विकास है, वह कितनी बड़ी तबाही लाता है, कितने बड़े पैमाने पर जीवन तबाह करता है। महाराष्ट्र के नब्बे हजार के करीब जो बिजली कर्मचारी हैं उन्होंने बताया है, 86,000 बिजली कर्मचारी वहां पे जो पूरे के पूरी बिजली का निजीकरण अंबानी अडानी को देने की तैयारी है, इसके खिलाफ जो उन्होंने बहादुराना संघर्ष किया, उससे पता चलता है कि यह जो विकास है जो दो तीन बड़े कॉरपोरेट घरानों की जेब में जा रहा है, दरअसल वह कितना नुकसानदेह है। दोस्तों, विकास हो, लोकतंत्र हो, टी-शर्ट हो, गर्मी हो, सर्दी हो, तपस्या हो या फिर पूजा हो, इन सब के इर्द गिर्द जो बहस है वह दरअसल हमें शिक्षित करने के लिए बहस है कि हम कितने बेहतर ढंग से खुद को शिक्षित करें और आने वाली पीढ़ी को शिक्षित करें। और इसी क्रम में मैं सलाम पेश करती हूँ fatima sheikh को, जो सावित्रीबाई फूले की अभिन्न सहयोगी थी। आज उनका जन्मदिन है और शायद fatima sheikh, सावित्रीबाई फूले, ज्योतिबा फूले सिर्फ एक ही बात कहते हैं, शिक्षित हो और किसी भी तरह के प्रपंच और नफरत में ना फंसो। शुक्रिया।